तो Language, Generation of Languages और उनके Translator के बारे में पिछले दो क्लासेज में पढ़ाई हुई है, उससे लेकर कुछ औरल पूछने की कोजिस कर रहा हूँ, ठीक, आप खड़े हो यह, आप छोट, क्या है Language, Computer Language से क्या समझते हो, समझाना है Sir, Computer Language, Binary Language को Accept करता है पर लेंग्विज होता क्या है, हम यह पूछ रहे हैं Language का Hindi क्या होता है भाषा, Hindi पढ़ते हो ना समीता में से, लेंग्विज भाषा है तो Computer की भाषा क्या है, क्या समझते हैं हम से, टाइप ट्रांस्लेटर बात की बात है ट्राइ कीजे फिर बात लेंग्विज होता क्या है, करता क्या है, ट्राइ कीजे तो इससे होगा क्या सही जा रहे हैं आप, बहुत सही जा रहे हैं होगा क्या इससे मदलब अब जान यह अलगी कोडिंग है कोडिग बात पहम है ने जनेरेसन पहम आए ने कंप्यूटर एक भासा है जो आप समझ रहें यह कंप्यूटर भासा वैसी भासा है जैसे हमारे हिंदी और इंग्लिस की भासा है अम राइट और रॉंग एक ती बाता को समझ में एक फिर रहे हैं ंदॉटे हमारे हिंदी और इंग्लिस से होता किया है तो फिर बि погड्र करते है ठीक तो यह एंसर कंप्यूटर के लिए होगा हमने एपको एंसर बता रहे धुर भी आप नहीं दे पार रहें है वो ट्राइग कंप्यूटर के लैंग बेज से कंप्यूटर से हम कम्यूटर से हम कुम्यूट करें खड़े रहे इसलिए नहीं कि आपने जबाब नहीं दिआ तक यह अच्छा एंसर है यानि कि चीज समझ में आपको आती है थैंक्यू इस लिए कि मेरी कलास जया नहीं गई जय मतलब भासा से हम आपस में कम्मिनिकेट करते हैं बातचित करते हैं अपने फिलिंग सेयर करते हैं तो कम्प्यूटर एक मशीन है तो मशीन से भी अपनी फिलिंग या अपने विचार सेयर करने के लिए we use computer language कोई डाउट है यहां तक बात oral भी हो गया और एक revision भी हो गया करके जितने भी लैंग्विज उनके नाम बताजा दी है हमने जनरे संके हिसाब से नाइस अंसर आप तो हुआ ही नहीं बैठी आए आप बैठी जाहिए आप दूनों इसलिए कि मुझे याद नहीं